Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसी है अपनी वैम फैमिली? तो गाइस फाइनली royal enfield तैयार हो चुकी है। संजू भाई के पास जाने से पहले यार मैं आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है Binomo ऑनेस्ट ट्रेडिंग ऐप, जिस पर आप सिर्फ चार सौ रुपये इन्वेस्ट करके काफ़ी ज़्यादा पैसे कमा सकते हो। और गाइस Binomo आपको देता है सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़ आपके डेमो अकाउंट में, जिसको आप यूज़ करके एक बार ट्रेड करना सीख सकते हो। और उसके बाद जब आपको लग जाए कि भाई आप ट्रेडिंग सीख चुके हो तो आप अपने रियल अकाउंट से पैसे कमा सकते हो। मैं आपको एक बार ट्रेड करके दिखाता हूँ और उसके बाद आपसे मिलता हूँ।
तो गाइस मैंने लॉगिन कर लिया अपने रियल अकाउंट में, और जो रियल अकाउंट का बैलेंस है वह fifty six thousand five hundred ninety two rupees. तो अगर मैं आपको थोड़ा सा एप्लीकेशन के बारे में बताऊँ तो यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप इन्वेस्टमेंट अपने हिसाब से कर सकते हो, three fifty rupees, seven hundred rupees, seventy rupees. तो मैं इन्वेस्ट करूँगा सेवन हंड्रेड रुपीज़। और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक है ग्रीन और एक है रेड। ग्रीन का मतलब है कि आप ग्राफ के ऊपर जाने पैसा लगाना चाहते हो और रेड का मतलब है कि आप ग्राफ के नीचे आने पैसा लगाना चाहते हो। तो अब मैं यहाँ पे आपको इन्वेस्ट करके दिखाता हूँ। तो मेरे को लगता है कि ग्राफ यहाँ से नीचे ही रहेगा, तो मैंने लगा दिया है यहाँ पे अपने सेवन हंड्रेड रुपीज़। अब हमें वेट करना है और देखना है कि ग्राफ ऊपर जाता है या नीचे जाता है। सो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो कि यार मैंने सेवन हंड्रेड रुपीज़ लगाए थे और अब मेरे को twelve hundred ninety five rupees मिले हैं, तो ये हमारा प्रॉफिट हुआ है।
हाँ जी, तो कैसी लगी एप्लीकेशन यार? जैसे कि आपने देखा मैंने कितनी जल्दी कितने ज़्यादा पैसे कमा लिए। तो गाइस कूपन कोड आ रहा होगा स्क्रीन पे, अगर आप वो यूज़ करते हो तो आप Binomo आपको हंड्रेड परसेंट welcome bonus देता है। काफ़ी अमेजिंग ऐप है गाइस, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, जाके यूज़ करो। तो guys finally I am here, मैं आ चुका हूँ झंडे वाला और यार मैं खुद बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आपको बाइक दिखाने के लिए, क्योंकि ये है एक Royal Enfield Thunderbird three fifty C C modified into Indian motorcycle Scout. मतलब यार संजू भाई ने पूरी की पूरी बाइक कस्टमाइज करी है। यार आप करो कुछ सिनेमैटिक शॉट्स एंजॉय इस बाइक के। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि यार क्या क्या चीज़ें इसमें चेंज हुई हैं, क्योंकि royal enfield ऐसी नहीं आती है, हम सबको पता है।
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
So guys I hope जितनी अच्छी बाइक मेरे को लगी है उतनी अच्छी आपको लग रही होगी। तो यार नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको बाइक कैसी लगी। अगर हम बाइक को कवर करें तो इसमें लगा हुआ है आगे वन फिफ्टी एम एम का टायर विद अलॉयज, और अलॉयज का आप पेंट दे सकते हो। यहाँ पे ये शाइनी ब्लैक में पूरे अलॉयज पेंट हुए हुए हैं। अगर हम डिस्क की बात करें तो इसमें डुअल डिस्क लगाई गई है। अगर हम और ऊपर आते तो ये आप मडगार्ड देखो कितना अमेजिंग इसका मडगार्ड है, और मडगार्ड में यहाँ पे ये थोड़ा सा बेंड दिया गया है थोड़ा सा और लुक एनहांस करने के लिए। और गाइस इस बाइक का अगर मैं कलर बताऊं तो ये पूरा ब्लैक है, बट ये पर्ल ब्लैक है। मतलब अगर मैं यहाँ पे हाथ मारूं तो ये धूप में देखो शाइन मार रहा है। तो ये पर्ल ब्लैक पेंट कराया गया है इस बाइक पे। अगर हम इसके हेडलाइट की बात करें तो इसमें कस्टम हेडलाइट लगी है, ये कस्टम काउल बना के लगाया गया है। अगर हम टी की बात करें तो ये टी पूरी हाथ से कस्टमाइज करी जाती है। अगर हम थोड़ा और पीछे हैं तो यार एक बार आप लुक देखो कितना अमेजिंग आ रहा है इस बाइक का। और ये है इसका कस्टमाइज टैंक, जिसमें यहाँ पे ये थोड़ी सी शेपिंग करी गई है। यार इसी चीज़ के तो पैसे हैं, मतलब सारी चीज़ें हाथ से करी जाती हैं। यहाँ पे लगा है इंडियन मोटरसाइकिल्स का लोगो, जो कि बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का है और प्रीमियम लुक दे रहा है। अगर हम इंजन की बात करें तो गाइस ये इंजन बनाया गया है, पूरा कस्टम मेड इंजन है। तो आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी इसकी फिनिशिंग है। यहाँ पे इंडियन मोटरसाइकिल्स का लोगो है। अगर मैं एग्जॉस्ट की बात करूँ तो इसमें डुअल एग्जॉस्ट है गाइस, दोनों के दोनों एग्जॉस्ट वर्किंग है। तो आप देख सकते हो कितने अमेजिंग ये लग रहे हैं। पीछे यहाँ पे क्रोम का थोड़ा सा लुक दिया है। अगर मैं इसके फुट पैक्स की बात करूँ तो ये ब्लैक कलर के फुट पैक्स कितने अमेजिंग लग रहे हैं, मतलब बाइक के साथ मैचिंग करता हुआ बनाया गया सब कुछ। तो आप एक बार दूर से देखो बाइक कितनी अमेजिंग लग रही है। और गाइस यार जब मेरी ब्लू वाली बाइक बनी थी आप लोगों ने सबने कंप्लेंट करी थी यार आपने मीटर नहीं लगवाया है, मीटर नहीं लगा हुआ इसलिए बाइक अच्छी नहीं लग रही। तो गाइस इस बाइक में स्पेशली संजू भाई ने मीटर लगाया है और मीटर इतना अमेजिंग है ना, मतलब डिजिटल मीटर इसमें लगाया गया है। तो मीटर मैं आपको अभी चालू करके दिखाऊंगा। ये रहा इसका मीटर। अगर मैं हैंडल की बात करूँ तो इसमें थोड़ा अलग चॉपर क्रूजर स्टाइल हैंडल लगाया गया है विद हैंडल राइजर्स। तो यार बाइक कितनी अमेजिंग लग रही है। पेंट क्वालिटी आप यहाँ पे भी देख सकते हो, जब धूप पड़ रही है तो ये पूरा शाइन कर रहा है पेंट, तो कितना अमेजिंग लग रहा है। ये इंजन गार्ड्स, मतलब फैट लुक जिसे बोलते हैं ना कि भाई तगड़ी बाइक, वो बनाई गई है। अगर हम पीछे से बाइक को कवर करें तो पीछे इसमें लगा हुआ है टू फिफ्टी एम एम का टायर, जो कि बहुत फैट टायर होता है। तो आप ये देख सकते हो टू फिफ्टी एम एम का टायर। अगर मैं इसके मडगार्ड की बात करूँ तो यार एक बार देखो आप कितना ब्रॉड मडगार्ड है। पीछे इंडियन मोटरसाइकिल्स का लोगो दिया गया है। एक बार आप पेंट की क्वालिटी देखो, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार पेंट इतना अमेजिंग लग रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये पर्ल पेंट बोलते हैं इसको, ये शाइन करता है जब धूप पड़ती है इस पर। सारे इंडिकेटर्स नए लगाए गए हैं, पीछे नंबर प्लेट है। और नंबर यार गाइज एक बार आप नोट कर लो ये बाइक कहाँ से आई है। ये बाइक आई है गुजरात से। पीछे का अलॉय आप देख सकते हो कितना अमेजिंग लग रहा है। चेन सेट नया लगता है, पूरी बाइक पूरी की पूरी बाइक चेंज होती है। अगर गाइज मैं आपको बताऊं कि यार इसमें टाइम क्यों लगता है, पैसा ज़्यादा क्यों लगता है, मेहनत ज़्यादा क्यों है, तो यार आप एक बार यहाँ से देख सकते हो, ये आप फ्रेम देखो, ये पूरा फ्रेम चॉप करके हाथ से बनाया जाता है। ये देखो ये वाला जो ये फ्रेम है ना जो मैं हाथ कर रहा हूँ, तो ये पूरा चॉप करके बनाया जाता है। तो यहाँ से मैं मैं ये मीटर ऑन कर रहा हूँ, ये चाबी मैंने यहाँ से घुमाई, तो आप एक बार देखो कितना अमेजिंग इसका लुक आता है। तो ये हो गया आपका मीटर स्टार्ट। काफ़ी लोग यही बोलते हैं कि भाई आपने एग्जॉस्ट की साउंड नहीं सुनवाई, तो एक बार आप एग्जॉस्ट नोट देखो कितनी अमेजिंग इसकी साउंड आएगी। ये देखो, ये नॉर्मल टॉक दे रहा हूँ मैं, अब मैं थोड़ा रेव करूँ,
मतलब ऐसी आवाज़ है कि अगर आप कहीं खड़ी रखोगे बाइक को तो कोई आवाज़ नहीं है, कोई साउंड नहीं है। बट अगर आप हाईवे पे लेके जाओगे या आप नॉर्मल रोड पे भी चला रहे हो तो इतना तो है कि भाई आगे वाले बंदे को पता चल जाएगा कि पीछे से कुछ आ रहा है। और गाइस बहुत से लोगों की यार यही कंप्लेंट है कि भाई यार आपकी जो ब्लू वाली बाइक है उसमें एयर इनफ्लो कैसे जाता है, मतलब बाइक हीट तो नहीं करती। तो गाइस आप आगे देख सकते हो ये यहाँ पे ग्रिल लगी हुई है, तो यहाँ से जब हवा जाती है तो इंजन आपका कूल रहता है। तो आप ये देखो कितनी अमेजिंग ये ग्रिल लग रही है। दूर से एक बार देखो बाइक कितनी अमेजिंग है, कितना ब्रॉड लुक आ रहा है इस बाइक का। मतलब देख के कोई बता नहीं सकता कि यार ये एक royal enfield थी जो कि पूरी की पूरी कस्टमाइज हो चुकी है इंडियन मोटरसाइकिल स्काउट की तरह। तो अब बात करते हैं संजू भाई से, पूछते हैं कितना टाइम लगता है, कितनी मेहनत है, कैसे आई है, कैसे जाएगी और क्या दाम लेते हैं ऐसी बाइक बनाने का। संजू भाई क्या हाल है?
बहुत बढ़िया विशेष भाई।
तो भैया इतनी भरी धूप में हम पब्लिक के लिए वीडियो बना रहे हैं, कुछ बोलना चाहोगे?
हाँ बिल्कुल बोलना चाहेंगे। कैसे हो दोस्तों आप लोग? बढ़िया हो? ये आपके सामने जो बनाया हमने,
बहुत दिन से इंतजार चल रहा था कि भैया बुलेट।
हाँ ये इस डिज़ाइन में थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है, फिर कुछ पेंडिंग काम थे तो हमने आप लोगों से वादा किया था कि आपको दिखाएंगे जो भी बनाएंगे, तो जाहिर सी बात है आज आपको दिखा रहे हैं।
<laughs> हाँ मेहनत बहुत ज़्यादा है। हाँ
बाकी की बातें तो विशेष भाई बता ही चुके हैं क्या क्या है क्या क्या नहीं है इसके अंदर। और ये बाइक है गुजरात की, हाँ जैसे बताया था वैसे ही आई है।
क्या बात है। हाँ ठीक है।
उन्होंने रेलवे से इसको लगा दिया था, वो मैं ले आया जाके, और वापस भी हम इसको ऐसे ही भेज देंगे बस।
हाँ तो भैया जैसे कि मेरे को और पब्लिक को दिख रहा है कि हमने बहुत दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें ये सारी की सारी बाइकों पे ना जंग लगा हुआ था, मतलब आप समझा सकते हो।
हाँ हाँ कुछ लोगों ने कमेंट्स किया था कि ये लोहा अच्छा नहीं है, मैंने भी पढ़े थे।
हाँ हाँ हाँ
दोस्तों लोहा सब एक जैसा ही होता है, एम एस में ही बनाते हैं, अठारह गेज की चादर के अंदर बनाते हैं।
सही बात। हाँ।
मौसम जो मॉइस्चर था, अब ये तीन महीने बाइक अगर अपने गोदाम के अंदर भी खड़ी रही तो जाहिर सी बात है इस मौसम में नमी है तो जंग लगना लाजमी है।
हाँ। हाँ।
लेकिन जंग के वो लाल हो जाता है, लोहा जो होता है ना वो सिर्फ लाल।
हाँ हाँ हाँ
जंग का मतलब ये नहीं कि इसके अंदर खड्डे पड़ गए, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ ठीक है।
तो वो हमारा अपना काम है पेंटर का, जब पेंट होता है तो प्राइमर से पहले हाँ उसका पूरी घिसाई वगैरह जो भी उसका प्रोसीजर है वो करता है।
प्राइमर एंड ऑल। हाँ।
तो जंग ये नहीं कि लोगों ने कमेंट्स करे यार इस गाड़ी पे जंग ज़्यादा लग रहा है कि इसका लोहा ख़राब है।
हाँ।
लोहा ख़राब नहीं है दोस्तों, आप किसी भी चीज़ को विदाउट कलर के अगर खड़ी कर दोगे ना, मान लो अगर अपनी कार को डेंटिंग करा के भी खड़ी कर दोगे, जो उस पर फाइल वगैरह मार के ग्राइंडर वगैरह में, तो ब्राउन तो हो ही जाएगी वो भी।
तो वो ब्राउन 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 हो जाती है।
बाकी वो पेंटर का काम है, उसको कैसे बचाना है कैसे करना है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है उस चीज़ को।
सही बात है। अब भैया अगर हम पेंट क्वालिटी की बात करें कि यार जैसे मैंने पेंट करा ली और पेंट में अगर दो तीन महीने में स्क्रैचेस की बात नहीं कर रहा मैं, बबल की बात कर रहा हूँ जो छोटे मोटे आ जाते हैं, वैसे तो कभी नहीं आते, बट पब्लिक पूछती है कि भैया।
वैसे तो बात आपकी बिल्कुल जायज़ बात है, हम वैसे एक साल की गारंटी देते ही हैं, क्योंकि अगर कुछ ख़राब होना होगा ना तो दो दिन में हमारे पास ही ख़राब हो जाएगी, पता लग जाएगी पेंट की जो क्वालिटी है ना, दो दिन में ही पता लग जाएगी।
हाँ अच्छा पता चल जाएगा, सही बात है। हाँ हाँ
और जब हम इतनी मेहनत करते हैं, जाहिर सी बात है यार पेंटर से भी जब पैसे दे रहे हैं तो उस हिसाब से काम तो लेंगे ना। तो आपका ये शौक है, ये ज़रूरत नहीं है इंसान की, ये शौक है, यानी दिखावा, लोगों को दिखाना भी मेरे पास ऐसी बाइक है, अपना एक शौक पूरा पैसा पूरा कर रहा हूँ
बिल्कुल सही बात है। हाँ
खर्च करने के बाद, हाँ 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 हाँ।
मैं कम पैसों के अंदर। तो उस पर यार जाहिर सी बात है हम मेहनत कर रहे हैं तो पेंटर से भी मेहनत करता है।
तो गाइज अगर आपको ये बाइक अच्छी लगी हो, बाइक का काम अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो, तो यार चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही देना, बेल आइकन नहीं दबाया तो दबा देना। अब इसको लेके चलते हैं रोड पे और मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना अमेजिंग इस बाइक का लुक आता है, क्योंकि यार जब मैं इसको चला रहा था ना भाई, दुनिया मुड़ मुड़ के देख रही थी, मतलब मेरे को ठोकने को तैयार थी कि भाई एक फोटो एक फोटो। तो अब इसको लेके चलते हैं रोड पे और देखो कितनी अमेजिंग ये बाइक लगती है।